आप सभी फेस्बुक फ्रेंट्स को और जो मुझे फेस्बुक लाइव पर जो भी युवा साथी देख रहे हैं आप सभी को जोहार जिन्दाबाद जय दिवासी और आज सोचल मिडिया पर जो मुझे युवा साथी जो हमारे दोस्त हमारे जुड़ेवे समस्त फ्रेंट्स जो मुझे देख रहे हैं इस महामारी के इस मुश्किल दोर में जिन जिन युवाओं ने जिन जिन फ्रेंट्स ने अपने रिष्टदारों को अपने परिवार के सगे संबंदियों को और अपने दोस्तों को इस मुश्किल हालात में खोया है एक और हमने भी जिन अपने साथियों को अपने करीबियों को अपने छेत्र के अपने गाउं के अपने सगाशन संबंदियों को जो इस मुश्कील हालात में हमने स्कुईड महमारी के चपेट में आप सब उन सभी दिवंगत आत्माओं के परती हाद जोड़कर उन्हें स्रधा आप सभी पिलित परिवारों के परती में दुख और समिधना परकट करता हूं साथियों फेस्बुक लायू पर थोड़ा सा लेट से पहुंचा हूं इस कोरोना महामारी में इस मुस्किल हालातों में लेट पहुंचने लेट लायू होने के पीछे आप समझ सकते हैं कि जन परत परती हैं तो उसके करणन में उसके लिए च्वाप पर आज में महतपूर्ण बिंदूओं पर इस महामारी के बुरे दोर में आप सभी से अपने विचार रखूंगा और मुझे पुरी उम्मीद है कि मेरे माधियम से आप सभी तक बहुत सारी महतपूर्ण जानकरियां गाउं में उन जानकरी के माधियम से हमारे ग्राम वास्यों को हमारे परिवारों के सदस्यों को हमारे रिस्तरदारों के लिए वह जानकरी का पर महतपूर्ण हो सकती है साथियों इस महामारी कोविड महामारी के दूसरे फेज में दूसरी लिवेव में जहां पर कि देश में प्रती दिन चार लाग के लगभग कोविड संक्रमित मरी जा रहे हैं तीन हजार से उपर रिकार्ड तोड पर डे पूरे देश में सरकारी डाटा के अधार पर मौत हो रही है और वास्तों में परड़े कितने लोग मर रहे हैं यह आप और हम जान रहे हैं सरकारी डाटा कितना फेक होता है कितने कितनी जानकारी सरकार छुपा रही है आप सब आप और हम सब जान रहे हैं इसमें कुछ दोबत नहीं है 100 कोड़ें पूर्णा माहाँमारी के सेकंड से निफटने में हमारी सरकार मध्यप्रदेश की सीवराज सिंग что-illon सरकार क्यों फैले और कि आप सब जानते हैं क्यूंकि सरकार सबसे पहली बात तो मद्यप्रदेश की सरकार सिवरा सिंग चुहान सरकार ने जो खरीद परोक्त के बाद बनी हैं दूसरी महत्पूर्ण बात है कि केंदर की मोधी सरकार ने जिसको सिर्पत तीन-चार राज्यों में होने वाले चुनाओ खासकर असी मंगाल केरल असाम में ज इसमें सारे सारे दोसी है इसमें कोई दो मत नहीं जहां पर फर्ष्ट वेव के बाद में हमारी देश की सरकार को चाहिए था कि देश में प्रोपर सरकार को चाहिए था कि देश के गंभीर हालातों में प्रोपर अस्पतर्लों की विवस्था को मजबूत करना देश में संचाली कोविट छेंटरों को बंद नहीं करना चाहिए लेकिन जो सरकार ने जो निर्णाई लिया कि कोईट शेंटरों को बंद कर दिया गया फ़स्ट के बाद में एक बड़ी भूल रही सरकार की आज देश में प्रदेश में ऑक्सिजन को लेकर जो हाहाकार मचा हुआ है और आप मीडिया के माध्यम से टीवी के माध्यम से और हकि कोई संब्धियों को बचाने के लिए किस कदर भटक रहा है मुझे दुख के साथ बताना पड़ रहा है कि हमारे कई मरीज जो हमारी परीच्चितों के उनको अस्पतालों में समय पर इलाज नहीं मिलने के कारण काल के गाल में समय जुपा रहे हैं आज एक महतूर्ण बात पर आप लोग को सब को गोर करने की जरूत है इस महामारी के चपेट में सबसे ज़्यादा अगर मारे जा रहे हैं तो गरीब लोग सबसे ज़्यादा इस काल के गाल में समय रहे हैं तो वह है हमारे ग्राम ग्रामिन शित्रों के निवासी इस महामारी के मुश्किल दोर में इस महामारी से हम कैसे बच सकते हैं गरामिन छेत्रे की जनता को कैसे बचा सकते हैं मैं उन सब बिंदों पर चर्चा करना चाहता हूँ आज आज गरामिन छेत्रों में एक बड़ा एक ब्रहम वाली अवस्ता है कि ब्रहम फिलाए जा रहा है कि कोरोना महामारी के कारण स्पिताल में जाने से मौत हो जाएगी या वेक्सिनेशन वेक्सिन लगाने के बाद हमारे मरीज मर सकते हैं मैं आप सभी साथियों से आप सभी साथियों को बताना चाहता हूँ कि हमारे देश में कोरोना की जो सेकेंड वियो इस कदर बड़ी उसके जो कारण है उसको में बताना चाहता हूँ एक तो जो महितपूर्ण कारण है कि जहां पर पूरी दुनिया में जहां जहां चाहे चाइना हो चाहे अमिरिका हो आस्टेलिया नेउजियलेंड जापान लियों कई excited को क कंट्रॉल कर लिया है काफी हट तक वहाँ पर नहीं बढ़ा है हमारे हमारे देश में जो सकनद व्योजिससे सेंड मिउटेशन कि बात आ रही है ए मुंहां पर कि जब से ज़्यादा देश में हमारे देश में जो लोग मारे जा रहे हैं में एक सबसे बड़ा कारण है कि एक तो जो हमारे देश का 70% भाग जो ग्रामिन आवादी है ग्रामिन शेत्रों में निवास करते हैं मरीजों को अस्पताल में उस समय पहुंचा रहें जब वो बहुत गंबीर हालात में हो जाते कि जब उनका सेचुरेशन स्प्यू टू हमारे सरीर का जो अक्सिजन लेवल कहते हैं वह सहाट पर्शेंट 50% 40% पर जब घंबीर होता है जब तक कोई मरीज गंबीर नहीं होता है ग्रामिन अलाकों में उनको एक तो अस्पताल में ले जा रहा है तो जिस समय जिस समय मरीजों का स्थीव और चालीस परशन है उनको इंटेंशिव के रिमिट में एडमीट कराना चाहिए उनको इंट्यूबेशन की जरौत होती उस समय हमारे मरीज जो एसी इस्थति में पहुंच रहें उनको सामान्य वार्ड में चनर्ल वार्ड में भरती क्या जा रहा ह और जिस समय उनको 50 से 60 लिटर प्रती मिनिट अक्सिजन के आउसकता होनी चाहिए वहाँ पर उनको 5-10 लिटर अक्सिजन दिया जा रहा है तो ऐसे में मरीज केसे बचेगा यह सारी सिस्टम जो यह सारी लापरवाई सरकार की है सरकार चहती तो इन जानों को बचा सकते थी कई हो घो मरीज थे जिनको बचा सकते थे लेकिन सरकार ना इसकी तैयारे नी कर चलो जो सरकार की कि अब कमियों को सरकार की गलतियों को ढूनने की बज़ाए हम कैसे अभी भी ग्रामिन छेत्रों में आम जनों को कैसे बचा सकते हैं उस पर में बात करना चाहता हूं एक तो सबसे पहले तो मैं शोशल मीडिया के माद्यम से जो मेरे फेस्बुक पर जबही सबी युवा साती जो सुन रहे हैं अभी 89 मुझे लो ला युज तका जन देख रहे हैं आपको आपके परिवार में आपके गाउं में किसी भी युवा को उनके परिवार वालों को घर गले में दर्दे के साथ बुखार आ रहा है वाइरल इंफेक्शन जैसी कंडिशन पैदा हो रही है तो सबसे पहले जो सुनिश्चित करना है हमको ऑक्सिजन लेवल हमारे सरीर में जो ऑक्सिजन लेवल देखना होता है वो चेक करना है कैसे करना है वह हमारे लखी चुनोती है क्योंकि जो पल्स आक्सिमिटर जिसको हम हम इंडेक्स फिंगर या मिड्ल फिंगर या किसी भी फिंगर में जहा पर चेक करना वह ऊवह उसके माध्यम से चेक करते है due हमारे बोडी का SPO2 97, 98, 100 तक होता है लेकिन में और आप अच्छी तरह जानते हैं कि SPO2 चेक करना ग्रामिन छेत्रों में ग्रामिन इलाकों में हमारे आदिवसी बहुली इलाकों में बहुत मुश्किल है तो उसका अल्टरनेटिव क्या है वह हमारे बोडी के अंदर अक्षिजन लेवल क्या चल रहा है वह बीना पल्स अक्षिमेटर से कैसे हम लोग जाने यह महित्पूर्ण है मैं आप सब को मैं बताना चाहता हूं कि अगर अक्षिजन हमारे सरीर में लंक्स की केपेसिटी हमारे सरीर में अक्षिजन लेवल क्या चल रहा होगा यह अगर हम लोग प्रिक्टिकली देखना चाहते हैं तो हमको एक सांस में एक लंबी सांस कीच कर लगातार गिंती बोलना है जैसे मैं आपको बता रहा हूं कि कि में एक सांस में कितनी गिंती एक सांस में अगर हम लोग 30 तक गिंती गिन सकते हैं तो निश्ची थी हमारा ऑक्सिजन लेवल हमारे बोड़ी का अक्सिजन लेवल इसका मतलब यह है कि अगर 30 से ज्यादा तक आप गिंती गिन पा रहे हैं तो इसका मतलब यह है कि आपके बोड़ी में लेवल बेटर रहे तो यह अक्सिजन लेवल यह बीना पल्स अक्सिमेटर से आप गिन सकते हैं अगर आप 20 से 30 के बीच में अगर आप गिंती गिन पा रहे हैं एक सांस में तो निशी ते आपका अशीजन लेवल नभे के लगभग होगा 95 से नीचे आ अगया होगा और आप 10 से 15 ही गिन पा रहें तो यह मान के चलिए कि आपका आउसिज लेवल अशी के असी और नभे की बीच में आगया होगा तो एसी कंडिशन में आपको जैसे हैं आपका ओक्सिजन लेवल आपका 95 से नीचे आ रहा है नभे से नीचे आ रहा है तो तुरं अगर अगर आपके अक्सिजन का लेवल 80-90 के बीच में है या 90-95 के बीच में है तो आपको डॉक्टर बचाने के लिए आपके बचने की संभावना नभे से 95% हो जाती है यह मान के चले कि लगबग लगबग 100% हो सकती है लेकिन अगर आप डॉक्टर के पास पहुंचते हैं और आपका अक्सिजन लेवल 60% है SPO-60 है 50-40 है ऐसी कंडिशन में आपके लंग्स के अंदर यह मान के चलिए कि जो दवाई देना है जो इस्टरोइड देना है हमको वह भी काम नहीं करेगा तो हम लोग को जो अरली फेज में जो टीटमेंट लेनी चाहिए वह हम लोग नहीं दे पा रहे हैं और डॉक्टर भी इस करण चाहते हों भी कुछ नहीं कर पा रहे है जिन भी जिन भी लोगों का ऑक्सिजन सेचुरेशन 95 और 90 के बीच में उनको होम आइसोलेशन के माध्यम से हम लोग लोकल औरल मेडिसीन लेकर अच्छा खान पान देकर हम उनको बचा सकते हैं और हमको बहुत ज्यादा घबराने के जरूत नहीं है अगर हमारे बोड़ी में हाइपोक्सिया केस क्यों हो रहा या अक्जियन लेवल कम क्यों हो रहा इसकी मेकनिजम हम सब को जानने की जरूत है और कोरोना महामारी के जो स्टेजेस वह हमारे लिए मुझे पता है आप सब डॉक्टर नहीं है और आप इसकी पेत्व फिजियोलोजी आप लोग को के लिए समझना बड़ा कटीन है आप लोग को समझाना भी बड़ा कटीन है क्योंकि जिस मेडिकल के लिए कहीं साल लगते हैं दस से पंद्रा साल लगते हैं उसमें दो या पांच या एक घंटे के अंदर एक्स्प्लेन करना भी बहुत कटीन में चानता हूं लेकिन फिर भी मैं आप लोग को मोटी मोटी बाते बता रहा हूं कि जो इसकी जो दो-तीन स्टेज है एक तो पल्मोंडरी स्टेज प्रो-इंफ्लामेटरी स्पे इस्टेज और एक थ्रमबोटिक स्टेज स्टेज जो तीन स्टेज कोरोना की है पुल्मोंद्री स्टेज में तो निस्षी थी लंग्स के अंदर नीमूनिया होता है और आज हम सब देख रहे हैं कि जो भी वाइरल फ्यूवर के साथ जा रहा है जिसको भी थोड़ी बहुत सास ले रहे हैं सबसे ज्यादा सिटी स्केन हो रहा है दूसरा जो प्रो इंफ्लामेटरी स्टेज प्रो इंफ्लामेटरी स्टेज है उसमें हमारे लंग्स के अंदर हमारे बोड़ी साइटोकाइन साइटोक्रोम स्टॉर्म साइटोकाइन स्टॉर्म जो सब्द जो आ रहा है जो स्टेज कर इस नाम हम ले रहे हैं जो साइटोकाइन ब्रस्ट होते हैं कहीं परकार के साइटोकाइन से एकदम से फूट पड़ते हैं पर जब साइटोकाइन रिलीज होते हैं इ इंटर्लुकिन वन तिस्व नेक्रोटिक फेक्टर अलफा और भी कहीं परकार के साइटोकाइन रिलीज होता है यह प्रो-इंफ्लामेटरी स्टेज में जो जिसको और यह सब यह कोरोना वाइरस इंड्यूस्ड यह CRS भी बलते हैं साइटोकाइन साइटोकाइन रिलीज सिंड्रोम कोरोना वाइरस कोवीड सार्स कोवीड 19 सार्स कोवीड 2 वाइरस जो है CRS कोरोना साइटोकाइन रिलीज सिंड्रोम और साइटोकाइन रिलीज सिंड्रोम यह स्टेज भी सब मरीजों में नहीं है यह अलग-अलग बोडी का उन पर जो इम्म्यूनिटी किस परकार रियेक्ट करता है करोंगा Todo Aires हार मरीजों में वेरी करता को उसका जो कोन से कोन से मरीजों में बहुत सिवेर हो जाएगा कौन सी स्टेज बहुत सीवेर रहीगी यह बहुत खतरनाख और जो अकरी स्टेज थ्रमोटिक स्टेज इसमें हमारे बोडी में जितने भी एक कोगुलेशन फेक्टर है तक सबसे जयादा फेक्टर तें है एक्टीबेट हो जाते हैं प्लेटलेट को एग्रीगेट करते हैं कुछ फेक्टरs जो धोटर कोगलेशन कीक्टर बोड़ी में बढ़ जाते हैं और जो थर्ड इस्टेज है यह ऐस्ट तर फीवर खतम होने लगते हैं कहीं बार फी चह स्थार्ड हो ग्यायः से अराम से हे और हम बोलते हैं के धूर हम्मर फोटेट को और है और वार को पूटिक इस्टेज है कि वो बहुत खतरनाक है और इसमें जरूरी नहीं कि मरीज के ठीक होने के बाद भी शुरू हो यह साइटोकॉन इस्टोर्म के जस्ट बाद भी सुरू होती है इसमें कांगुलेशन फेक्टर डिष्टर्ब होते हैं और प्लेटले लेगरिएट होते हैं क्लोटिंग बनाते हैं हमारे जो ब्लट के जो थक्या बनने लगते हैं वह हार्ट के अंदर जाता है तो हःट ऐसे ब्रेन आठेक आता है और हम देख रहे हैं अक्टर जो कुरूना के पेशेंट है एकदम करेंगे लेकिन इस यह मुश्किल घड़ी में उसको समझने की जरूरत है कि कोरुणा के कारण मरीज का बिहवियर एकदम से कि बहुत खतरना की स्टेज होती है और सभी डॉक्टर कम्यूटी को भी समझने की जरूरत है कि मरीजों के विवहार में एकदम से बदलाओ क्यों आ रहा तो यह सारी जो पेटोफीजियोलोजी कोरूना की समझने की जरूरत है और आम आम जनता आम पब्लिक के लिए मुस्किल है लेकिन जो डॉक्टर कम्यूटी है इसको अच्छी तरह समझ रही है और मुझे पूरा भरोसा है कि हमारे जो डॉक्टर सें उचित समय में उचित इलाज कर रहे होंगे अब इसमें कुरोना महामारी में इस्टेरोइट का इलाज बहुत महत्पूर्ण भूमाई का निभा सकता है लेकिन लेटर स्टेज मिन हम लोग बिल्कुल इसका प्रियोग कर सकते हैं और इसका प्रियोग है पॉइंट 500.5 से 1 میलिगराम पर के बोडीःएट के हसाब से हम लोग दे सकते हैं अकोर्डिंग क्टीशन कंडिशन औरल जो पेशन्ट औरल ले सकता है औरल इस्टरोयड इस्तमाल करिए और जो पेस्ट और नहीं ले सकते हैं इस्टरोयड का भी बड़ा रोल है इंजेक्शन रेमडीशीवीर का कितना रोल है यह सब आने वाले समय में पता चलेगा लेकिन इस्चित ही जीन मरीजों को फाइद इसे इंजेक्शन का इस्तमाल करना चाहिए और ग्रामीन छित्रों में में समस्त युवाओं से हाथ जोड़कर मेरा अपील है कि हमारे जिन मरीजों का भी सरदी जुकां के साथ फिवर आ इसे प्लस आक्सिमिटर जो मुश्किल से 500 से 1000 रुपे के बीच में मिलता है जिसकी किमत आखो सकता है इस महामारी के दोर में अगर उसका अक्सिजेन लेवल हम समय समय पर चेक करते रहे देखते रहे तो निश्चित हमको काफी मदद मिलेगी कोरोना मरीज की गंभिरता को समझने में और हम लोग उचित समय पर डॉक्टर को पहुंचाना मरीज को डॉक्टर के पास लेजाना यह नीचा नेरनाएं ले सकते हैं इस नीचाही को लेने मेंम फ requesting कई-ग्रामेंट्ष्ध्चहत्रों है बिल्कुल हमारे साथ ही ने कमेंड किया कि 12 दिन के बाद खत्रे से बाहर नहीं बिल्कुल भी आप इस बात से बिल्कुल भी यह न सोचे कि आप ठीक हो गए तो बिल्कुल ठीक उसके बाद भी खत्रा बना हुआ है और खत्रा इसलिए बना हुआ है क्योंकि ठीक होने के बाद जो थ्रमबोटिक स्टेज है कोरोना महामारी के करण जो क्लोटिंग जो प्लेट एग्रिगेशन और जो क्लोटिंग फेक्टर में जो डिस्टरबेंस आ रहा है उसके करण आपको कभी भी हार्ट अटेक आने का खत्रा बना हुआ है इसलिए इस बात से बिल्कुल निश्चिंत स्टेबल पेशेंट है उनमें अवरल एकोस्परीन दे सकते मुझे नहीं लगता है कि जिनमें ब्लेडिंग के कोई रिस्क फेक्टर नहीं हो इसे मरीजों को हमको प्रोफाइल एक्सिस में भी इकोस्परिन देना चाहिए क्योंकि देखो जिन्दगी से पढ़के कुछ नहीं मेरे दोस्तों और ऐसे मुश्किल समय में जो प्लीट परिवार है जो उनके दर्द है उनकी तकलीफ हमको गंभीरता से समझने की जरूरत है उनिस्चिती जिनसे जो प्यार महबत रखता है जिनसे जिनका जुडाओ है जिनका बचपन का लगाओ है वो अपने परिवार वालों को अपने माता को पिता को अपने भाई को बहन को बचाने के लिए हर संभव परियास करता है और एसे गंबीर हालात में हमको एसे लोगों की सुनने की जरुवत है, उनकी मदद करने की जरुवत है, ना कि उन्हें डाटे फटका रहे हैं, मैं कहीं जगह देख रहा हूं कि कहीं हमारे Health Minister ने किसी को डाट दिया है, किसी डॉक्टर ने injection मांगने पे, oxygen मांगने पे उनसे ड धेरिये से, धेरिये के साथ पेसा है, क्योंकि आप समझते हैं कि जिन से जिनको प्यार है, जिन से जिनको महबत है, जिन से जिनको लगाओ है, वो अपने करीबी को अपने परीचित को बचाने के लिए हो सकता है, उसको इलाज नहीं मिल पा रहा हो, उसको oxygen नहीं मिल पा रह सकता है लेकिन फिर भी आपको उसकी गंभीरता को उसके धेरिय को पर आपको खुद को धेरिय रकने की ज़रुत है क्योंकि आप आप खुद एक डॉक्टर हैं और उनकी गबिरता को उनके मानसिक इस्तति को आप समझ सकते तो यह बहुत मुस्किल समय है मेरे साथियों और ऐसे मुस्किल हालातों में हम लोग को एक दूसरे का सपोर्ट करने की जरूरत है और खासकर डॉक्टर कम्यूटी और होस्पिटल मि मैं यही अनुरत करना चाहता हूं कि मरीजों के सदोल सिव इक never एने îtैबल हो एगर मरीच इंता हो इसकी में में इलिकल स्थरीं को समझने के जरूरत है क्योंकि तर मरीज का टेंडेंट भी साइक्टरिक हो जा रहा है और डॉक्टर कम्यूनिटी भी इस हालात इस चपेटे में आ रही है लेकिन आपको धेरिये से रहे कर इस मुश्किल हालात का सामना करना है जो ग्रामिन शेत्रों में एक जो अपफा बड़े पेमाने पर चल रही है कि वेक्सीन लगाने से मर जाएंगे वेक्सीन लगाने से आदमी जिन्दा नहीं बचेगा अस्पताल लेकिन मैं आप लोग को सभी युवासाधी जो मुझे सोसल मीडिया पर सुन रहे हैं अमिरीका ह हो कि नइलेका मोग किना नारा हूँ जापान हो चाइना हो यह सब में सब देसों में अपने City जंता को वेक्सिनेट किया और वक्सीनेट करोना कंडेल हुआ है या आप कि व्हुंसे रिसर्च से सब जगत देख लिजे और हमारे देस में सिब्वेक्सीनेशन हो ना कर ऽари जारों मेट्रिक टी नभे हजार मेट्रिक टन अक्सिजन विदेश में भेज दी और जहां आज देश को जरुष्ट पढ़ रही तो हमारे मरीज आक्सिजन की कमी के कराण मर जा रहे साथी बुरा दोर है यह बुरा दोर चले जाएगा लेकिन आप सबको सईयोग करने की जरु सब्सक्राइब स्वाइब करने से पहले सोच जा जा सकता है है जो बिल्कुल नौर्माल बिल्कुल सोच्ट है उनको वेक्सिनेशन जरूरी है वह निक्षिति में भी बहुत जल्दी हमारे विधानसाओ में जाके वेक्सिन लगाने वाला हूं एक तरिख से अगामी एक मई से सरकार ने गुष्णा किये कि एक मई से सभी वहाओं को विक्सिन लगेगा मैं चाहता हूं कि मद्यप्रदेश की सिवरा सिंग चौहन सरकार के अंदरी की मुदी सरकार इसे बात कर जैसे कैसे भी करके बैके जल्स से ज़्यादा व्यक्सिन अट्रकार ताकि उस वैक्सिन लगने के बाद में ऐसे लगने के बाद में और जरूरु कुछ देदोंगे हो सकता है लेकिन उसकी सिवेर्टी से हम बचछ सकते हैं, अभी तक जित्ते भी विक्सिन लगने बाद में जिन लोगों को भी री इन्फेक्शन हुआ, उनको आईसीयू में जाने, आईसीयू तक पहुंचने की जरूरत बहुत कम लोगों को पढ़िए, कुछ लोग हो सकता है, कुछ लोग लोग वेक्सिन लगने के बाद गंबीर हुए हो लेकिन जादा तर देखके यही देखा गया है कि हजारों लोगों में एक दो चार मरीज हो सकते हैं बड़ जादा तर मरीज आई इसव तक पहुंचने की जरुदत नहीं पड़ी कि इसलिए नहीं पड़ी क्योंकि जो vaccination के बाद हमारे सरीर में जो antibodies बनती है 10 से 15 दिनों के वीतर वो antibody Viruse के replication को रोकती है ooh और virus replication होने से रूखेगा तो निस्षीते या हमारे body में severity severity level पहुँचने में virus severe नहीं हो पाएगा कोरोना virus के करन infection हो रहा है जो seek who's or virus which cigarette respiratory distress syndrome हो है वहां तक हम नहीं पहुच भाई गया तो ज्यादा से ज्यादा विक्सिनेशन अगर होगा तो कोविट का जेन जो एक दूसरे से जो फेल रहा है वो फेलने का कोवेक्सिनेशन के प्रती किसी पर्ती की ब्रकार में नहीं रहना चاہिए निसीती वेक्सिन लगने के बाद में हमारे बोडी में इमिन होता है उसके कारण हो सकता है कि कुछ दिनों के लिए वर आये तो उसके घबराने के जरुत नहीं है लेकिन अगर वेक्सिनेशन अगर नहीं लगाएंगा तो जो आज covering जिस गती से फैल कर जो मोते हो रही है उसके पीछे प्रमूख का रणान यह कि अचीत समय पे उचीत इलाज नहीं मिल पाना तो और शरीर के अंदर आक्सिजयन का लेवल देखने के जो हम लोग मेंने सुझाओ दी है एक तो हम हम पलस आक्सिमेटर का इस्तमाल करूए पलस अक्सिमेटर अगर नहीं ले सकते हैं। ग्रामीन खित्रों की जनता नहीं पहुच पाती मुण है तो फ душ आकर तरीकसे त्रौक ऩड़े सकते हैं। बहुत अच्छा काम कर रहे हैं मैं आप सभी युवाओं से सभी जिले जैस की समस्त जिलो जो जैस बोडी है आप सभी से मैं हाज जोड़ कर अनुरोद करता हूं कि गरामिन शेत्रों में जो भी सारवजनी कारेक्रम हो रहे हैं शादियों के कारेक्रम पगड़ी के कारिक्रम या जो भी किसी भी प्रकार के सारो मन्नत के कारिक्रम जो हो रहे हैं उन कारिक्रमों को कुछ दिनों के लिए आप लोग अपने अपने गाओं में उनको केंसिल करने के लिए अनुगोत करें और केंसिल नहीं कर सकते हैं तो कम से कम उन कारिक्रमों में ज किसी में कारिक्राम में सारोजनिक कारिक्रप्र में समेर नहीं हो, यह मेरी हाथ जोड आप सबी से और अप लोग अपने ग्रामिन्ट शेतरों में अगर इसी बात के लिए मना सकते हें मोटिवेट कर सकते हैं कि आपको मास्क बहुत जरूरी है यह सिंपल सा एक यह तीन यह दो यह तीन रुपय का मास्क होता है चाहोता आप एक मास्क का इस्तमाल कर सकते हैं और जहां मास्क का इस्तमाल नहीं कर पा रहा है तो यह जो हम लोग पीले गमचे इस्तमाल करते हैं उनको हम लोग एक मास्क की तरह से इस तरह से हम लोग इनको बस नाग कवर होनी चाहिए पूरी तरह हम इससे इस्तमाल कर सकते हैं यह मास्क का हमारे पास बहुत महेंगे मास्क खरिदने की जरुद नहीं एक सिंपल साइए दो या तिन रुपय का मास्क होता है अब मास्क है सिंपल कपड़े का भी मास्क बना सकते हैं और अपने घरों में परियोप कर सकते हैं इस तरह से और ज्यादा से ज्यादा जीवन को बचा सकते हैं क्योंकि इस महावारी में इस मुश्किल दोर में जहां पर हम लोग मेडिकल फेसिलिटीज कितनी कमिया हैं मैं यह सब बाते इसलिए बता रहा हूं मेरे युवासातियों आज मेरे पास दिन भर सुबह से लेकर साम तक दिन भर मैं सोसल मेडिया के माधियम से म अपने साथियों को सगाओं को और मैं मेरी कोशी से ही रहती कि मैं जितना से जितना ज्यादा उनको गाइड करो क्योंकि जो चीजें हम लोग एक दूसरे को जागरुक कर जागरुकता फिलांकर बचा सकते हैं वह वेसे दवाई भी निकाम करें चाहता हूं कि आप इंपेक् एक ग्राव में मोने अलग सा भ्रहम चल रहा है कि सब को टाइफ हाइड होगे जो करो नम संक्रन वाइरल होगे हम लोग अपने जिवन फारढ़े में ड़ाल को और हम लोग उचित समय पर उचित गभर डवाइज यह जरूर नहीं कर देस्ट देसित बखार आ रहा है और हम अपने मरीज को घर पे ही देसी इलाज ले रहे हमारा नुकसान सबसे ज़्यादा हो रहा है जब हम घर पे तब जाके जब मरीजु को हम अस्पताल में ले जा रहे हैं तो उसके निस्चित ये उसके घातक परिणाव हमको देखने के मिल रहे हैं और दूसरी महतुर्ण बात में आपको बताना चाहता हूं कि कोरोना से ठीक होने के बाद भी बिल्कुल निस्चिन तनर है क्रोना खतम होने के बाद भी जो ब्लड क्लोटिंग वाली जो प्रॉबलम है जो कोगुलेशन वाली प्रॉबलम है हर्ट अठेकि ब्रेंट इएक का कहत्रा बना रहता है ता आप प्रीकॉशन के साथ डॉक्टर और शोचल मीडिया से जुड़े मेरे समस्त युवा साती मेरे बंदु मेरे भाई मेरे मनावर विधान सबाद्चेत्रि के सातियों से आप सभी को मैं बताना चाहरा हूं कि आज हमारे अस्पताल में किस हालत में है मनावर में एक बेड़ सब भुआ है के धार के ऐिस्यू बढ़ानी में बेड़ फूल है राजगडर में जो कोई शेंटर कुला है नगे इंद वहें और के प्रतेक अस्पताल में अर्बिन जो що से महाई हो, वहाँ पे कहीं भी ICU में किसी भी मरीच कमीर मरीच के लिए तुरंत इलाज मिल सके, ऐसे कोई भी वेड़ खाली नहीं है, मनावर से स्रेफर करके इंदोर बढ़वानी भेज रहे हैं, इंदोर भेज रहे हैं, मैं आप सब रिवा साथियों से मैं हाथ जुड़ कर रह हो, कि इस मुश्किल हालात में जहां पर ICU में जगह नहीं है, अस्पतालों में इंजक्शन नहीं मिल पा रहे हैं, आक्सिजन नहीं मिल पा रहे हैं, इस मुश्किल घड़ी को हम सामना करने के लिए अपने ग्रामिन शत्रों में, अपने ग्रामिन वाश्यों को बता सकते हैं जब भी घरों से सार्वजनी कारेक्रम में सामील हो और सार्वजनी कारेक्रमों में भी बिल्कुल भी कम से कम संख्या में सामील हो मेरे सोशल मीडिया पर कहीं जो जिनका यह साथियों के हमारे साथियों के कमेंड भी आ रहा है कि जिन जो एक वन मिनिट में तीस से ज्यादा गिंदी बोल पा रहा है और निस्चित उनका अक्सिजन लेवल बहुत शांदार है 97-98 है आप निस्चिंत रहिए और आप सब को देश वाशियों को युवा साथियों को मैं यह भी कहना चाता हूं कि हमारे देश में मेडिकल व्योस्ताओं की हालात बहुत ही बत्तर हालात है हमारे देश की केंद्रे की सरकार हो चाहे प्रदान मंत्री मोदी जी के नितरतों में चला प्रदेश की सरकार हो हमारे देश में अच्छी वाइरोलोजी लेब होनी चाहिए अच्छे अस्पताल होना चाहिए और हर डिश्टिक लेवल पर हर समधाई स्वास्त के अंद्रे लेवल पर बहतर अधुनिक आईश्यू का सबसे पहले सरकार को इस्थापित करना यह तो बूरे दिन देखने को ना मिले में प्रदेश सरकार से हमारे प्रदान मंतरी मोदी जी से हाजाद कि अपील करना चाहता हूं कि आपडेश की स्वास शिवाओं को बेहतर बनाने के लिए देश में युवाओं से विधानसबादी खेत्र वाजरीं से मेरि हाथ जोड़ कर अपीले कि इस मुस्किल हालाथ में मुस्किल घड़ी में आप सभी सयोग करें और जो भी जानकारी जो भी जानकारी जो भी medical से related जो भी problems आए आप लोग जो भी आपको doubt हो उसको social media पर में समई समई पर लाईव होता रहूंगा और आप लोगो जानकारी देते रहूंगा कि मैं आप सभी तो साथियों आप सभी युवाहू करो आप सभी साथियों और मेरे हैं तुद्धूख से जुड़े दोस्तों का स्वास कि अब सभी स्वश्थर हैं आपकेरीवार में ऑपके मम्मी आपके पापा आप मेहन अपके सबी रिष्टदार स्वस्त रहें ठीक रहें और आपके जो भी परिचित किसी भी हस्पताल में इस मुश्किल हालात में हैं मैं उनके स्वास्त की स्वार से प्रार्तना करता हूं और आप सबी से मेरा हाज जोड़कर अनुरोध है कि मास्क का परियोग करें वेक्सीन नेशन से टरए नहीं के पर दीकिसी भी परकार के प्रहम और अपवा नहीं ड्रीजान का जमाना है और अगर इस विख्यान के जा साइंस के यूग में भी हमें अपहगवह फिलाएंगे तो फिर यह उपहवाएं से हमारे देश को नहीं बचा पाएंगे तो किसे आप सबी सवश्ट रहें निरोग रहें मैं यही आप पीस वर से प्रातना करता हूं आप सभी को जोहार जे अडिवसी जिन्दाबाद